सो हाय एवरीवन, कल तक हमने टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज तक कंप्लीट किया था। अगर आपने फर्स्ट वीडियो नहीं देख ली तो डिस्क्रिप्शन में से देख लीजिएगा। देखिए तो कैसे होता है, टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज तक हमने पढ़ा था कि हमें क्लासिफिकेशन करना पड़ता है, नॉमेनक्लेचर वगैरह सब करना पड़ता है। तो आगे देखते हैं हम, classification is not a single step process but involves hierarchy of steps in which each step represents a rank और कैटेगरी। तो देखो क्लासिफिकेशन जो होती है वो सिंगल स्टेप प्रोसेस नहीं होती, मतलब हमें आ, हर एक एनिमल को, हर एक प्लांट को कैसे डिवाइड करना पड़ता है, वे डिफरेंट रैंक के ऊपर डिवाइड करना पड़ता है। मतलब स्पेसीज से लेकर किंगडम तक हमने डिवाइड कर दिया है उन्हें, ठीक है। तो in which each step represents a rank और कैटेगरी, मतलब हर एक जो स्टेप्स रहेगी ना, मतलब स्पेसीज से लेकर किंगडम तक, वो एक क्या करती है, एक रैंक रिप्रेजेंट करती है और एक कैटेगरी रिप्रेजेंट करती है। मतलब देखो डॉग्स, डॉग्स भी एक कैटेगरी और रैंक है। डॉग्स क्या है, मैमल्स है, इसलिए वो भी एक कैटेगरी और रैंक है। मैमल्स क्या है, फिर एनिमल्स है, तो वो फिर भी एक रैंक और कैटेगरी है, मगर डिफरेंट डिफरेंट लेवल पर है। तो देखो since the category is a part of overall taxonomic arrangement it is called taxonomic category. मतलब कैटेगरी जो होती है टैक्सोनॉमिक अरेंजमेंट का एक पार्ट होती है ओवरऑल टैक्सोनॉमिक अरेंजमेंट का, इसलिए हम उसे टैक्सोनॉमिक कैटेगरी कहते हैं। एंड ऑल द कैटेगरीज, देखो हर एक कैटेगरी लेके, मतलब ये all the categories, all the categories constitute taxonomic hierarchy, ठीक है। फिर बाद में होता है, देखते हैं हम, रिमेंबर ग्रुप्स रिप्रेजेंट कैटेगरी। हर एक ग्रुप जो होता है, मतलब डॉग्स का ग्रुप, मैमल्स का ग्रुप, एनिमल्स का ग्रुप, ये सब एक कैटेगरी रिप्रेजेंट करते हैं। कैटेगरी फर्दर जाके रैंक डिनोट करते हैं, मतलब हर एक कैटेगरी हर एक हर एक लेवल आगे जाके रैंक डिनोट करते हैं। एंड ईच रैंक और टैक्सॉन, देखो और टैक्सॉन कहा है, मतलब रैंक जो होता है वही टैक्सॉन होता है और वही टैक्सॉन में फॉर्मेशन करते हैं। In fact represents the unit of classification. What represents the unit of classification? Rank और taxon represents the unit of classification. ये आपका एमसीक्यू आ सकता है, ठीक है। This taxonomic groups और categories are distinct biology biological entities and not merely morphological aggregates. तो देखो हमने इसे डिफरेंट इंक में हाईलाइट क्यों किया है, देखो क्योंकि जो टैक्सोनॉमिक ग्रुप्स होते हैं और कैटेगरीज होते हैं ना, ये सिर्फ, ठीक है, सिर्फ मॉर्फोलॉजिकल एग्रीगेट्स नहीं होते। मतलब हम सिर्फ मॉर्फोलॉजिकली उन्हें नहीं देखते कि देखो पत्ते हैं पौधे को, ठीक है, बाद में क्या है रूट्स है या पत्ते है, इसलिए हम उसे एक प्लांट और मतलब हर टाइप के प्लांट को सिर्फ एक ही क्लास में नहीं लेंगे ड्यू टू उनके मॉर्फोलॉजी को। हम बहुत सारे फैक्टर्स देखते हैं जैसे कि सेल स्ट्रक्चर, उसका एवोल्यूशन वगैरह देखकर, मतलब सिर्फ मॉर्फोलॉजिकल एग्रीगेट्स नहीं देखना, हमें बायोलॉजिकल एंटाइटीज भी देखनी है और फिर बाद में उसका टैक्सोनॉमिक ग्रुप और कैटेगरी उसकी फॉर्मेशन करनी है। फिर बाद में development of common categories such as the kingdom, phylum और division. Division is for plants, class, order, family, genus and species. तो हम आगे देखेंगे, ठीक है।
तो देखो इन्होंने क्या किया है कि कैटेगरीज बनानी, बनाई है स्पेसीज वगैरह, मतलब मगर यहाँ पे जो एक चार्ट है, ठीक है, तो ये चार्ट इंपॉर्टेंट है, आपको इसे याद करना पड़ेगा क्योंकि एग्जाम में एज इट इज़ पूछा जाएगा स्पेसीज से लेकर किंगडम तक। तो देखो इसके लिए मेरी पर्सनल ट्रिक थी, मगर आपके लिए ज़्यादा काम के नहीं आएगी, तो खुद से एक ट्रिक बनानी पड़ेगी। कैसे करना है आपको, जो फर्स्ट वर्ड है उसे याद करना है कैसे तो करके, और बाद में उसका डिस्क्रिप्शन करना है। तो देखो कैसे होता है, एक बेसिक फंडामेंटल बताने चाह रहा हूँ कि देखो स्पेसीज जो होते हैं ना, मतलब देखो ह्यूमंस की कैसे होते हैं कि एप्स जो होते हैं या मंकी जो होते हैं उनकी एक अलग सी स्पेसीज बना दी, हम ह्यूमन बींग्स जो होते हैं उनकी अलग सी स्पेसीज स्पेसीज बना दी। तो देखो स्पेसीज वन एंड स्पेसीज टू। फिर बाद में कैसे किया कि ह्यूमंस को और जो मंकीज वगैरह है, ठीक है, एप्स है, मैं एज ए एग्जाम्पल बता रहा हूँ, एक कोई फैक्ट मतलब एक सही हो सकता है या नहीं हो सकता, मगर एज ए एग्जाम्पल बताना चाहूँगा। ये देखो दो स्पेसीज ली, इनमें बहुत सारे कॉमन कॉमन कैरेक्टर्स थे, इसलिए दोनों को एक जीनस में डाल दिया, ठीक है, इन दोनों स्पेसीज को एक जीनस में डाल दिया। फिर बाद में ऐसे दो तीन जीनस मिलाकर उनमें भी उनमें भी क्या थे, कॉमन कैरेक्टर्स थे, इसलिए हमने उन्हें फैमिली में डाल दिया। फिर और दो फैमिली उसमें ऐड हो गई जिनमें और कॉमन कैरेक्टर्स थे, ऐसे कर कर ऑर्डर, क्लास, फाइलम और किंगडम तक हम ऐड करेंगे। और फाइनली देखो किंगडम तक किंगडम तक किंगडम तक कैसे होता जाएगा कि सिर्फ एनिमल किंगडम और प्लांट किंगडम बनेगा, मतलब एनिमल किंगडम में हर एक किंगडम, मतलब हर एक एनिमल आएगा और प्लांट किंगडम में हर एक प्लांट आएगा। तो देखो जैसे आप आगे बढ़ोगे ना तो वैसे ही वह वो जो चीज़ होती है ना, हर एक चीज़ ऐड करते जाएंगे हम, ठीक है। मतलब यहाँ पे ज़्यादा कॉमन कैरेक्टर्स देखेंगे हम, मतलब देखो जो ज़्यादा सिमिलरिटीज़ है उस स्पेसीज में देखेंगे, उससे कम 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 करते करते जाएंगे किंगडम तक, ठीक है। तो डिवीजन जो होता है वो प्लांट्स के लिए होता है, ठीक है, डिवीजन इज फॉर प्लांट्स। तो हम देखो हर एक लाइन इंपॉर्टेंट है इस सब में, मगर हम एक लाइन, हर एक लाइन पढ़ाने में कोई मतलब मज़ा ही नहीं है, तो आपको सब पढ़ना पड़ेगा। और दो देखिए यहाँ पे जो एग्जाम्पल्स लिखे हैं ना, इसे याद करना पड़ेगा, मतलब अभी तक कभी नहीं पूछे गए, मगर शायद पूछेंगे तो आपके चार मार्क्स चले जाएंगे या शायद पाँच, तो इसे याद कर लो। देखो फिर हम स्पेसीज के बारे में देखेंगे, group of individuals with fundamental similarities. मैंने कहा था कि फंडामेंटल जो सिमिलरिटी रहेंगी हम ह्यूमंस के बीच में, हम एप्स या मंकीज के बीच में, हम उसे क्या करेंगे, स्पेसीज में ऐड करेंगे। One should be able to distinguish one species from the other closely related species based on the distinct morphological differences. देखो यहाँ पर हम मॉर्फोलॉजिकल डिफरेंसेस देखते हैं क्योंकि हमें स्पेसीज देख रहे हैं, यहाँ पर मोस्टली कॉमन कैरेक्टर्स के बारे में हम देखते हैं। जैसे कि मैंगेफेरा इंडिका में हमने देखा था नॉमेनक्लेचर पे, फर्स्ट वर्ड जो रहेगा वो जीनस को रिप्रेजेंट करेंगे and the second one represents for the species. So here the second word word is the indica which represents the species और स्पेसिफिक इपिथेट, ठीक है, इसे ही स्पेसिफिक इपिथेट कहते हैं। फिर बाद में सोलेनम ट्यूबेरोसम Which means the potato, tuberosum जो है वो रहेगा आपकी स्पेसीज। फिर बाद में पैंथेरा लियो, ठीक है, जो लियो रहेगा वो रहेगा आपकी स्पीसीज, पैंथेरा लियो मतलब लायन होता है, ठीक है। और पैंथेरा टाइगरिस जो होता है वो टाइगर होता है, मतलब देखो पैंथेरा क्या था, जीनस था, पैंथेरा एक जीनस था, और लियो और टाइगरिस जो होता है वो अलग अलग क्या थे, स्पेसीज थे। और टाइगर और टाइगर और जो लायन है आपका, ठीक है, तो वो दोनों कुछ तो बिलोंगिंग्स रखते हैं अपने आप से, ठीक है, आपको भी मालूम है, इसलिए उन्होंने हम उनको हमें हमने क्या कर दिया, एक कॉमन जीनस के जीनस के अंदर डाल दिया दो स्पेसीज को। फिर बाद में इस जीनस में है वन और more than one specific epithets, इसे हम स्पेसीज कहते हैं, ठीक है। इस जीनस में have one और more than one species representing different organisms, देखो जैसे कि टाइगर और lion, and but having morphological similarities, morphological similarities तो होती है उन दोनों में, ठीक है। Panthera has the another specific epithet called tigris और टिग्रिस। फिर बाद में genus, what is the genus? Genus एक नेक्स्ट लेवल होता है, आपको एक सीरीज पार्ट करनी पड़ेगी, याद करनी पड़ेगी, स्पेसीज, जीनस, फैमिली, ऑर्डर वगैरह, ठीक है। तो genus comprises a group related species, ठीक है, दो मतलब जितने भी कॉमन स्पेसीज है हम एक जीनस में ऐड करेंगे। Genera are aggregates of closely related species, ठीक है, क्लोजली रिलेटेड स्पेसीज, हम कोई भी स्पेसीज उसमें ऐड नहीं कर सकते जब तक वो क्लोजली रिलेटेड नहीं होगी, ठीक है, जैसे कि लायन और टाइगर। फिर बाद में फैमिली, ठीक है, जीनस के बाद स्पेसीज के बाद जीनस, जीनस के बाद family. Family has a group, family has a group of related genera, दो जेनेरा हम एक फैमिली में डालेंगे, ठीक है, मतलब दो ही नहीं रहते, बहुत सारे जेनेरा को एक फैमिली डालेंगे with still less number of similarities as compare to genus and species, ठीक है। मैंने मैंने आपसे कहा है कि स्पेसीज से किंगडम तक जाने तक आपको जो आपके जो है सिमिलरिटीज वो कम होती जाएंगे, ठीक है। जैसे कि जैसे कि किंगडम एनिमलिया, ठीक है, मतलब सब एनिमल लेते हैं हम, मगर स्पेसीज में हम सब एनिमल नहीं लेते, ठीक है। Families are characterized on the basis of both vegetative and reproductive features of the plant species. तो देखो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इस पे क्वेश्चन आ सकता है कि फैमिली जो होती है वो कैरेक्टराइज किस वजह से किए जाते हैं कि उनके vegetative and reproductive features of the plant species, means vegetative जो होता है उनका लाइफ स्पैन वगैरह सब कुछ जो होता है अदर वेजिटेटिव में आता है। और रिप्रोडक्टिव फीचर्स मीन्स आपका चैप्टर में पढ़ा होगा कि वाटर से जो ट्रांसफर होता है पोलन ग्रेन्स वगैरह, उसके उसके जैसे फीचर्स को हम इसमें ऐड करते हैं। फिर बाद में फैमिली के बाद आता है ऑर्डर, ठीक है, तो यहाँ से हायर कैटेगरीज चालू होते हैं, ठीक है। तो देखो generally order and other higher taxonomic categories, यहाँ से हायर टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज चालू होते हैं, identified based on aggregates of characters. Means देखो हर यहाँ पर बहुत सारे आ, मतलब कैसे होता है एग्रीगेट्स ऑफ कैरेक्टर्स पे होता है, मतलब बेसिक कैरेक्टर पे या बेसिक सिमिलरिटी पे नहीं होता, एग्रीगेट्स ऑफ कैरेक्टर्स पे होता है, बेसिक सिमिलरिटी पर इसका डिवाइडेशन नहीं होता। इसमें यही लाइन इंपॉर्टेंट थी मैंने पढ़ाने जैसे, ठीक है। तो फिर बाद में ऑर्डर के बाद आता है क्लास, ठीक है। The category इंक्लूड्स रिलेटेड ऑर्डर्स, मतलब बहुत सारे ऑर्डर्स मिला के एक क्लास बनेगा, ठीक है। For example order Primata comprising, order Primata में क्या है, मंकी है, गोरिल्ला है, गिबॉन है, is placed in the class Mammalia. देखो क्लास मैमेलिया क्या है, उसमें क्या क्या ऐड होता है ये सब। फिर बाद में आता है phylum. Classes comprising animals like fishes, amphibians, reptiles, birds and along with the mammals constitute the next higher category called phylum. तो देखो फाइलम आपने एनिमल किंगडम में देखा है कि, अ, different different phylums are there based on the common categories, ठीक है, कैरेक्टर्स और aggregates of characters. In case of plants, classes with a few similar characters are assigned to have a category called division. देखो तो फाइलम आपको एनिमल किंगडम में आएगा और जो डिवीजन है वो प्लांट किंगडम में आएगा, ठीक है। तो प्लांट्स के लिए डिवीजन रहता है। Then the last category is the kingdom. So higher category, which is the higher most category, is the kingdom. All animals belonging to the various phyla, various phyla, ठीक है, डिविजन्स को अलग लेके और फाइला को अलग लेंगे। हम यहाँ फाइला रहेंगे एनिमल्स के लिए। All animals belonging to various phyla are assigned to the highest category called kingdom Animalia. The kingdom Plantae on the other hand is distinct with and comprises all plants. तो देखो किंगडम प्लांटी में हर एक प्लांट है और आपका चैप्टर भी है सेपरेट किंगडम एनिमिलिया और kingdom Plantae. Then this is the most important point. As we go higher from species to kingdom, जब हम स्पेसीज टू किंगडम तक जाएँगे the number of common characteristics goes on decreasing, मतलब स्पेसीज में ज़्यादा कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स रहेंगे और किंगडम में सबसे कम। फिर बाद में आप जैसे जैसे ऊपर जाओगे वैसे वैसे common characteristics are going to decrease. Lower the taxa more the characteristics that are the members within the taxon share. मतलब जितना लोअर टैक्सा रहेगा, या टैक्सा ही मतलब जो है आपका कैटेगरी है, रैंक है, और उसे आप टैक्सॉन भी कहते हैं, ठीक है। मतलब जितना कम कैटेगरी रहेगी आपकी स्पेसीज वगैरह, ठीक है, तो उसमें उतने ज़्यादा कैरेक्टरिस्टिक्स रहेंगे, ठीक है। Higher the category greater the difficult to determining the relationship to the other taxa at the same level. मतलब देखो किंगडम, ठीक है, किंगडम नहीं लेते हम, फाइला लेते हैं कि दो तीन फाइला लेंगे हम, तो उसमें कंपैरिजन करने के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल रहेगी दो रिलेटेड फाइला के बीच में। मगर वही दो रिलेटेड स्पेसीज के बीच में हमें आ, क्या करने के लिए कंपैरिजन करने में उतनी दिक्कत नहीं होने वाली, ठीक है। तो ये चैप्टर, ये चार्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आई थिंक एम्स में इस चैप्टर का एज इट इज पूछा जाता है, सिर्फ यहाँ से कुछ तो गायब करेंगे वो, ठीक है। तो मुझे ये सब याद था, देखो इसमें याद करने के लिए कुछ हार्ड नहीं है। मैन जो होता है उसका बायोलॉजिकल नेम, मतलब बायोलॉजिकल नेम मतलब क्या है, बाइनोमियल नेम या नॉमेनक्लेचर क्या था उसका, होमो सेपियंस। तो देखो मैंने क्या कहा था कि जो फर्स्ट वर्ड रहेगा वो जेनिस रहेगा, second word is the species. तो जीनस क्या हुआ हमारा, मतलब मैन का होमो रहेगा और स्पेसीज हमारी रहेगी सेपियंस। तो जीनस होमो स्पेसीज सेपियंस। फिर बाद में फैमिली का एक मतलब आपको कैसे पहचानने की, अगर एमसीक्यू में फैमिली पूछी गई तो देखो मैन है, होमो है इसलिए होमिनिडी है, मुस्का है इसलिए मुसिडी है, मंगाफेरा का याद रखिए अनारकार्डी है, एंड टीटा ट्राइटिकम का पोयासी है। मतलब इसकी जो एंडिंग है ना मगर, ठीक है, इसकी जो एंडिंग है वो ए ई से एंड करती है, ठीक है, किसी भी फैमिली के एंडिंग ए ई से खत्म होती है, ठीक है। फिर बाद में family of the man is the Hominidae, order Primata है, आपको मालूम है कि ऑर्डर प्राइमाटा है हमारा। क्लास जो है हमारा मैमल्स है, हम मैमल्स है क्योंकि हमें दो कान है, दो पैर वगैरह है, ठीक है, वैसे हम मैमल्स है। और फाइलम जो होता है वो हमारा कॉर्डेटा है, सिंपल है। फाइलम कैसे याद करना है कि देखो आपको अपने एनिमल किंगडम पढ़ा होगा, उसमें आपको एग्जांपल्स में मैन दिखा दिखता होगा, मतलब मैन हमें क्या है, कॉर्डेट है, नोटोकॉर्ड था, मतलब सॉरी क्या था हमें, तो बैकबोन है हमारे, ठीक है, तो इसलिए हम क्या हुआ कॉर्डेटा हो गए, मतलब वर्टिब्रल कॉलम है, सॉरी। तो देखो हम इस चारी को भी पढ़ लो आप खुद से। फिर बाद में टैक्सोनॉमिक एड्स, तो इसमें क्या है कि the collection of actual specimens of plant and animal species is essential and it is the prime source of taxonomic studies. तो देखो अगर आपको टैक्सोनॉमिक स्टडीज करनी है, टैक्सोनॉमिक स्टडीज मतलब क्या होता है कि कैटेगरी वाइज डिफाइन करके या डिवाइड करके उनकी पढ़ाई अगर करनी है आपको, तो सबसे इसेंशियल चीज़ क्या है इसमें, तो इसमें से इसेंशियल चीज़ है कि एक्चुअल में एक्चुअल स्पेसिमेन जो होती है प्लांट की और एनिमल की, मतलब आप ऐसे डिफाइन नहीं कर सकते कि यार मैंने कल पंछी उड़ता हुआ देखा था, उसको दो आंखें थी, उसके मतलब कलर ऐसा था और मैं आज उसे एक ग्रुप में डालूंगा, ऐसे नहीं होता। उसकी आपको एक्चुअल स्पेसिमेन चाहिए, उसे आपको मतलब आपके पास वो जिंदा तो चाहिए नहीं तो मरा हुआ तो अच्छी कंडीशन में चाहिए उसे डिफाइन करने के लिए। Actual specimens of plant and animal species are essential. In some cases the specimen is preserved for future studies. देखो कि कैसे होता है कि आपको आगे उसे स्टडी करने के लिए मतलब रेयर हो सकता है, एक आध दूसरा मिल सकता है। मतलब देखो जो हमारा 1920 में कौन सा तो फिश थे ना आपका, हाँ नील नीलकांत ऐसा कुछ तो था, ठीक है, तो सिलाकांत, सिलाकांत, तो उसका एक स्पेसिमेन बच गया था, हमें मिल गया था थोड़े दिन पहले, तो उसको प्रिजर्व किया गया है क्योंकि एंशिएंट स्टडीज़ करनी थी, इकोलॉजिकल स्टडीज़ करनी थी, और in some cases the specimen is preserve for the future studies also. So देखो उसे प्रिजर्व कैसे करते हैं, मतलब हमें स्टडीज़ के लिए क्या क्या कौन सी कौन सी चीज़ें इंपॉर्टेंट है तो हम हम देखने जा रहे हैं। तो देखो हर्बेरियम फर्स्ट थिंग है, herbarium is a store house of collected plant species. इस पे सबसे अच्छे और सबसे सिंपल और सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस बनते हैं, मतलब इस पे नहीं, सब इसके बाद के हर एक चीज़ पे। Herbarium herbarium is a store house of collected plant specimens. Collected plant specimens होती है, ठीक है, एक बात जान लो, कलेक्टेड होती है, ऐसे लगाया हुआ पौधा नहीं होता। मतलब मेरे आंगन में एक पौधा है उसे हम हर्बेरियम में नहीं डाल सकते, मतलब हर्बेरियम का पार्ट नहीं है वो, बायोलॉजिकल गार्डन का है, ठीक है, बॉटनिकल गार्डन का है। Herbarium is a store house of collected plant specimens that are dried, ड्राइड होती है और ये प्लांट होती है, सिर्फ एनिमल का नहीं होता। एनिमल को हम ड्राई करके प्रिजर्व नहीं करते हर्बेरियम के अंदर, ड्राइड होता है, जो प्लांट होता है वो ड्राई किया होता है, उसे प्रेस किया जाता है। प्रेस करना मतलब उसे प्रिजर्व करने के लिए, मतलब इतना बड़ा पौधा है उसको मैं ऐसे ही प्रिजर्व तो नहीं कर सकता ना, उसे प्रेस करूंगा, जितना मेरे पास अच्छा बच्चा उसे प्रिजर्व करूंगा। एंड प्रेस्ड ऑन शीट्स, तो देखो उसे प्रेस करके एक शीट पर रखूंगा, ड्राई करूंगा, उसे प्रेस करूंगा और शीट के ऊपर रखूंगा। दिस शीट्स आर अरेंज, ठीक है, तो क्या ऐसे शीट्स अरेंज करते हैं इसे, मतलब देखो ये है आपका हर्बेरियम, ऐसे इन शीट्स के ऊपर ऐसे जो पौधे हैं आपके ड्राई करके सुखाकर अरेंज करते हैं। According to universally system of classification, ये जो हम इसे अरेंज कर रहे हैं वो universally accepted system of classification के ऊपर करते हैं। This specimens along with their description on herbarium sheets, herbarium sheets पे उनका डिस्क्रिप्शन भी रहता है। बिकम अ स्टोरेज हाउस और repository, repository for future use. So हम उसे क्या करते हैं, स्टोर हाउस करते हैं और रिपोजिटरी फॉर फ्यूचर यूज करते हैं। The herbarium sheets also carry a label providing information. Information क्या क्या रहती है उस शीट पे, ठीक है, तो रहती है उसे डेट, मतलब किस दिन आपने उसे कलेक्ट किया था और रखा था ठीक ठाक से। प्लेस ऑफ कलेक्शन, कहाँ से कलेक्ट किया, मतलब अफ्रीका से किया, इंडिया से किया या अमेरिका से किया। फिर बाद में इंग्लिश नाम उसका, लोकल नाम, मतलब लोकल भी कहते हैं ना, हमें पता तो चलना चाहिए कि उस जगह जाके हमें फिर से वो पौधा लाना है तो उसे लोकली क्या कहते हैं। इंग्लिश नाम तो यूनिवर्सली एक्सेप्टेड होता है। फिर बाद में बोटेनिकल नेम्स, मतलब जो कि वर्ल्ड में एक ही नाम रहता है, ठीक है, मतलब देखो botanical names are fixed names. बाद में फैमिली, उसकी फैमिली करते हैं, बाकी कौन सी भी चीज़ नहीं, ऑर्डर वगैरह वगैरह, फाइलम, डिवीजन, ऐसा कुछ भी नहीं, सिर्फ उसकी family and the collector's name, मतलब किसने उसे कलेक्ट किया था, ठीक है। इट इज हर्बेरिया, लास्ट की लाइन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Herbaria also serve a quick referral system in the taxonomic studies, मतलब आप गए हर्बेरियम में एक शीट उठाई और आपको सभी चीज़ें पता चल गई, ठीक है, उस पौधे के बारे में, तो it gives the serve as a quick referral system, ठीक है। Then next one is the botanical gardens. तो देखो बॉटनिकल गार्डन्स कैसे होते हैं, आपके स्कूल में होंगे शायद, या हमारे आयुर्वेदिक कॉलेज में है, क्योंकि हमें हर एक पौधा जो होता है उसकी स्टडी करनी पड़ती है, उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स, उसके केमिकल कंपोजिशन, उसके प्रॉपर्टीज़, उसके मतलब हर एक चीज़ पढ़नी पड़ती है। इसलिए हर एक कॉलेज में, हमारे आयुर्वेदिक कॉलेज में उसका एक बॉटनिकल गार्डन तो होता है, ठीक है। बॉटनिकल गार्डन्स कैसे होते हैं, collections of the living plants for reference. Living plants होते हैं ना, वो होते हैं बॉटनिकल गार्डन्स में, हर्बेरियम में लिविंग प्लांट्स नहीं होते। Plant species in this gardens are grown for identification purposes. मैंने आपको बोला ना कि हम उसे आइडेंटिफाई करते हैं, ठीक है, हम आयुर्वेदिक स्टूडेंट्स की ये पौधा कौन सा है वगैरह, इसलिए आइडेंटिफिकेशन पर्पज के लिए, sorry. And each plant is labelled इंडिकेटिंग इट्स बॉटनिकल और साइंटिफिक नेम, उसका बॉटनिकल और साइंटिफिक नेम उसके ऊपर लगा होता है। And the famous botanical gardens important है, इस पर डायरेक्टली क्वेश्चन आ जाएगा इस साल। The famous botanical gardens are at Kew, जो सॉरी इंग्लैंड में है, क्यू एट इंग्लैंड, ठीक है। मैं पिछले साल इधर गलती कर दी थी कि क्यू को लंदन में कहा था, क्यू इंग्लैंड में है, ठीक है। इंडियन बॉटनिकल गार्डन है जो हावड़ा में है और इंडिया में है, ठीक है। हमारे इंडिया में कौन सा है, ठीक है, इंडिया में हमारा इंडियन बॉटनिकल गार्डन, ठीक है, और इंग्लैंड में है Kew. At and at the National Botanical Research Institute Lucknow, Lucknow में भी है। मतलब इस जो आपका एग्जाम्पल में आपको दो इंडिया के एग्जाम्पल बताए और एक एक बताया आपका इंग्लैंड का, इंग्लैंड का रहेगा जो क्यू रहेगा, ठीक है। बाकी दूसरा लखनऊ हमारे इंडिया में है, हावड़ा हमारे इंडिया में, ठीक है। इंडियन बॉटनिकल गार्डन जो हावड़ा में है, नेशनल, देखो नेशनल बॉटनिकल है, नेशनल लेवल का, इसलिए लखनऊ लखनऊ में होना चाहिए, because Lucknow is the big city. तो देखो नेशनल मतलब बड़ा होना चाहिए, इसलिए लखनऊ, और हावड़ा मुझे मालूम नहीं कैसे, but the Indian botanical garden is located in the Howrah. Then next one is the museum. Museums, museums तो आप सबने देखे होंगे कि एजुकेशनल पर्पस के लिए <clears throat> रखे होते हैं। Museums have collections of preserve plant and animal species for study and reference, ठीक है। कैसे होते हैं प्रिजर्व प्लांट एंड एनिमल, ऐसा नहीं होता कि यहाँ सिर्फ एनिमल्स है या सिर्फ प्लांट है, आपको जो भी पुरातत्व मतलब जो भी मतलब पुराना कुछ मिल सकता है जो कि रेयरली मिलता है वो हमेशा म्यूजियम में ही रखते हैं, ठीक है। मगर मतलब ऐसे भी होता है कि ह्यूमंस के भी आ, कुछ म्यूजियम्स होते हैं, मगर जो रेयरली मिलते हैं हमें वो हम अक्सर म्यूजियम में रखते हैं क्योंकि सबके लिए यूज में आए। Specimens are preserved in the containers और jars in the preservative solution. देखो प्रिजर्वेटिव सॉल्यूशंस में रखते हैं उसे क्योंकि हमें उसे टिकाना पड़ता है, ठीक है। Plant and animal specimens में also be preserved as a dry specimen. देखो जो हमारा स्केलेटन वगैरह होता है, जैसे कि आ, किसका स्केलेटन, डायनासोर का स्केलेटन वगैरह, उसे ड्राई स्पेसिमेंस में रखता है क्योंकि स्केलेटन जो होता है वो हड्डियाँ होती है, उनको ज़्यादा कुछ दिक्कत नहीं होती। Insects are preserved in the insect boxes, ठीक है। इंसेक्ट को इंसेक्ट बॉक्सेस में रखते हैं, मगर इसकी प्रोसीजर ये जो तीन बताए हैं ना, इसे लाइनिंग में करना पड़ता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। पहले क्या करते हैं, उसे कलेक्ट करते हैं, फर्स्ट उसे क्या करते हैं, कलेक्ट करते हैं, फर्स्ट कलेक्ट करेंगे, बाद में उसे मारेंगे, ठीक है, और बाद में उसके पिनिंग करेंगे। पिनिंग मतलब उसके सेट वगैरह करना होता होगा शायद, ठीक है। पहले मारेंगे, बाद में कलेक्ट करेंगे, फिर बाद में पिनिंग, ऐसा नहीं, पहले लाएंगे, कलेक्ट करेंगे, फिर बाद में उसे मारेंगे, फिर बाद में उसका पिनिंग करेंगे। Larger animals like birds and mammals are usually stuffed and preserved. Museum often have collection of skeletons of animals too. मैंने आपको बताया कि स्केलेटन्स भी म्यूजियम में होते हैं। Then next one is the zoological parks.
Zoological parks this are the places where wild animals are kept, ठीक है। बॉटनिकल गार्डन्स में प्लांट्स लाइव, ठीक है, मतलब जिंदा प्लांट्स को रखा जाता है, और जूलॉजिकल पार्क्स में कैसा होता है कि जिंदा एनिमल्स को रखा जाता है, जैसे कि जो भी स्पेसीज है टाइगर की वगैरह, ठीक है, जो कि अभी एक्सटिंक्शन होने के लिए आ रही है, मतलब एंडेंजर्ड वगैरह है, उन्हें हम उधर से उठा के, जंगल में से उठा के कोई ऐसी जगह पे रखेंगे जहाँ पे वो मरे ना, ठीक है, मतलब उन्हें हम कंटिन्यू कर सके, ठीक है, फॉर फ्यूचर यूज, ठीक है, फ्यूचर यूज मतलब उन, उनकी स्पेसीज हमें बढ़ानी है, ठीक है। तो देखो this are the places where wild animals are kept in the protected environments, we are going to give them protected environments. क्यों? क्योंकि वो एंडेंजर्ड है या उन्हें हम अच्छे से केयर करना चाहते हैं। अंडर ह्यूमन केयर हमें उसे ह्यूमन केयर करते हैं, ठीक है, हम सबकी ह्यूमन केयर करते हैं क्योंकि हमें उन्हें एक प्रोटेक्टेड एनवायरनमेंट रखते हैं, which enable us to learn about their food habits, ठीक है, फूड हैबिट्स एंड बिहेवियर के बारे में हम उनके जान ले। And all animals in the zoo are provided as far as possible, possible the condition similar to the natural habitats. Children love visiting these parks commonly as zoos, मतलब जूलॉजिकल पार्क्स को ही जूस कहते हैं, ठीक है। Then the important point come is the key. देखो चैप्टर बहुत आसान लगता है, है भी आसान, मगर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जिस, जिनको आपको याद करना पड़ेगा। Then the key is the another taxonomical aid used for identification of plants and animals based on the similarities and dissimilarities. तो देखो कैसे होता है कि आ, एक क्या है, एक बर्ड है, ठीक है, तो उसे आपको दो स्पेसीज है, आपके पास दो स्पेसीज है और दोनों में से कैरेक्टर मैच हो रहे हैं उस बर्ड को, तो आप कंफ्यूज हो कि बर्ड को इस स्पेसीज ए में रखे या फिर स्पेसीज बी में रखे। तो देखो कैसे होता है कि आपके पास दो चॉइस है, फिर आप क्या करेंगे कि सिमिलरिटीज देखेंगे इस स्पेसीज की और इस बर्ड की सिमिलरिटीज, इसकी और इसकी, फिर बाद में डिसिमिलरिटीज देखेंगे, ठीक है। तो आपको कैसे पास, आपके क्या होगा कि आपके पास कॉन्ट्रैक्टिंग कैरेक्टर्स हो गए, ठीक है, कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स हो गए, generally pair in the couplet, मतलब दो चॉइस है इसलिए कपलेट में हो गए। आपको क्या करना है कि it represents the choice made between two opposite options. आपको एक चॉइस लेनी है और एक चॉइस लेकर एक नतीजे पे पहुंचना है और उस बर्ड को स्पेसीज ए या स्पेसीज बी में ऐड करना है, ठीक है, बी में। This results in acceptance, acceptance of only one and rejection of the other one. मतलब स्पेसीज ए को रिजेक्ट कर दिया, स्पेसीज बी को एक्सेप्ट कर दिया। इस statement in the key is called the lead, ठीक है, की के हर एक स्टेटमेंट को क्या कहते हैं, लीड, ठीक है, लीड कहते हैं। Separate taxonomic keys are required for each taxonomic category such as family, genus, species. मतलब ऐसे नहीं होता कि सिर्फ स्पेसीज में ऐड करने के लिए, जीनस, फैमिली, किंगडम किसमें भी ऐड करने के लिए उसे लगता है for identification purpose. And keys are generally analytical in nature. मतलब एनालिटिक मतलब कैसे होता है कि इंपॉर्टेंट रहते हैं, ठीक है, uh, मतलब एनालिटिक का मीनिंग कैसे होता है, ठीक है, इसे आप याद कर लो, नहीं तो गूगल कर सकते हो एनालिटिक का मीनिंग।
Then this is also important. Flora manuals, monographs and catalogues are some other means of recording description. ये क्या है, रिकॉर्डिंग डिस्क्रिप्शन करने के लिए। They also help in correct identification. देखो फ्लोरा कैसे होता है, flora contains the actual account of habitat and distribution of plants in a given area. मतलब फ्लोरा में क्या होता है कि, अ, एक फ्लोरा एक मैं, अ, मतलब एक कैसे होता है, उसमें क्या होता है कि, अ, जो आपके गिवन एरिया है, मतलब एक किलोमीटर का जो एरिया है या सरफेस जो है, उस पर कितने प्लांट्स है, उसके हैबिटेट और डिस्ट्रीब्यूशन कितना है उनका, उस बारे में लिखा होता है फ्लोरा में, ठीक है। फ्लोरा फाउना, ठीक है, जैसे वैसे ही flora. This provide index of the plant species found in a particular area है। मैंने कहा कि एक किलोमीटर के अंतर में। फिर बाद में manuals are useful in providing information for identification of name species found in the area, ठीक है। मतलब एक मैनुअल ऐसे एक बुक रहेगी शायद, ठीक है। तो उसमें क्या होगा कि उस एरिया में जो भी स्पेसीज फाउंड होगी उसके बारे में सब इंफॉर्मेशन रहेगी। Then the monograph contains the information of any one taxon. Taxon means the category, category means classification or a unit or rank of any which belongs, ठीक है। तो here we ends the living, uh, world chapter. तो हम आगे जाके हर एक चैप्टर कवर करेंगे शायद, तो देख लो, फास्ट रिवीजन भी हो जाएगी, हर एक कॉन्सेप्ट भी हो जाएगी, और खुद से पढ़ने में एक आध पॉइंट रह सकता है, इसलिए साथ पढ़ने में भलाई है। Then thank you.